आप सबको जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो पूरे इंडिया में आज बड़ी धूमधाम से जन्माष्टमी पालन किया जाता है और असम में भी हम लोग बहुत ही अच्छे से जन्माष्टमी को सेलिब्रेट करते हैं और लड्डू गोपाल के लिए एक ख़ास तरीके का प्रसाद बनाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा यूनिक रेसिपी है। तो सोचा आपके साथ आज शेयर किया जाए। इसमें कोई भी तरीके की रिफाइंड कार्ब्स का यूज़ नहीं होता, बहुत चार पांच इंग्रेडिएंट्स है और बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है। तो सबसे पहले हमने एक पैन में लिया है थोड़ा सा पानी, करीब आधा कप पानी हमने लिया है और इसमें हम डाल देंगे अभी गुड़, यानी कि जैगरी, जो कि छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये डार्क कलर वाला जैगरी ज़्यादा अच्छा होता है तो यही आप यूज़ कीजिएगा। तो सबसे पहले हम इसे पानी के साथ गलाएंगे। आंच बिल्कुल मीडियम रखिए और उसके बाद हमें गुड़ को थोड़ा सा पकाना है ताकि इससे लड्डू बनाया जा सके। गुड़ जब अच्छे से पक जाए तो उसमें हम लोग डालेंगे थोड़े से ब्लैक पेपर पाउडर, या अपने हिसाब से आप क्वांटिटी एडजस्ट कर लीजिए। उसके बाद हम इसे पानी में डाल के देखेंगे, जब ये डिज़ोल्व नहीं होगा पानी में, इसका मतलब है ये रेडी हो गया है। अब इसमें हमने डाल दिया है डेढ़ चम्मच के करीब देसी घी और उसके बाद हमारा मेन इंग्रेडिएंट पड़ेगा इसमें राइस पाउडर। इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, वरना एक साथ डालेंगे तो लम्स आ जाएगा। तो हमें इसे इस कंसिस्टेंसी तक लेके जाना है ताकि इसकी हम लोग लड्डू बना सके। तो करीब ये रेडी है और अब हम इससे बनाएंगे laddoos, यानी कि पोका मिठोई। हम Assamese में इसे इसी नाम से जानते हैं। तो ये हमारा लड्डू गोपाल का भोग रेडी हो गया है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा पीठा यानी कि राइस पाउडर छिड़क दिया है इसमें और ये बहुत दिनों तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो do try it at home and enjoy.